नमस्कार बच्चों, आज हम सीखेंगे सह अभाज्य संख्याएँ। बच्चों, सह अभाज्य संख्याओं को इंग्लिश में COPRIME नंबर्स भी कहते हैं। COPRIME, ठीक है बच्चों, आइए देखते हैं। यदि दो या दो से अधिक संख्याओं का सबसे बड़ा सार्वगुणनखंड एक हो तो वे संख्याएँ सह अभाज्य संख्याएँ कहलाती हैं। बच्चों, सार्वगुणनखंड याद है ना आपको? हम दो या तीन संख्याओं का गुणनखंड निकालते हैं, फिर हम देखते हैं कि क्या इनमें कोई कॉमन गुणनखंड है, सार्वगुणनखंड है, उसे ही हम सार्वगुणनखंड कहते हैं ना, जो तीनों में कॉमन आए या दोनों में कॉमन आए, है ना बच्चों। तो यदि दो संख्याओं में सबसे ही बड़ा सार्वगुणनखंड एक हो, यानी एक के अलावा और कुछ सार्व हो ही ना उनके गुणनखंडों में, तो ऐसी संख्याओं को सह अभाज्य संख्याएँ कहा जाता है। आइए हम कुछ उदाहरण देखते हैं। देखिए, हमने संख्या ली है बारह और तेरह, ठीक है बच्चों। तो देखिए बारह के गुणनखंड, बारह के गुणनखंड बारह किस किस के पहाड़ में आएगा? एक के, दो, तीन, चार, छः और बारह। इनके अलावा बारह और किसी पहाड़ में नहीं आता, यानी बारह के सिर्फ ये ही गुणनखंड हैं, एक, दो, तीन, चार, छः और बारह। इसी प्रकार से तेरह के गुणनखंड देखिए, तेरह के गुणनखंड होंगे एक या तेरह। एक और तेरह के अलावा तेरह किसी और पहाड़े में नहीं आता। अब यदि बारह और तेरह के गुणनखंडों में से सार्व गुणनखंड देखें तो देखिए एक यहाँ भी है, यहाँ भी है, एक लिखा, दो, तीन, चार, छः और बारह ऊपर है, नीचे नहीं है, तेरह नीचे है, ऊपर नहीं है। इसका मतलब इन दोनों संख्याओं बारह और तेरह का सार्वगुणनखंड कितना आया? एक। और परिभाषा के अनुसार यदि दो संख्याओं का सबसे बड़ा सार्वगुणनखंड एक हो तो वे संख्याएँ कैसी हैं? सह अभाज्य संख्याएँ। इसका मतलब बारह और तेरह कैसी संख्याएँ हैं? सह अभाज्य संख्याएँ हैं। आप भी ऐसी कोई भी संख्या देख सकते हैं, यदि उनका सार्वगुणनखंड सिर्फ एक होगा, उसके अलावा और कोई सार्वगुणनखंड ना हो, तो ऐसी संख्याओं को सह अभाज्य संख्याएँ कहते हैं। ज्यादातर जो संख्याएँ साथ साथ वाली होंगी वो सभी सह अभाज्य होंगी, जैसे तीन और चार, दो और तीन, ये सभी सह अभाज्य संख्याएँ हैं। अठारह और उन्नीस, क्यों? क्योंकि इनका सबसे बड़ा सार्वगुणनखंड एक आएगा। सौ और एक सौ एक, बीस और इक्कीस, पंद्रह और सोलह, दस और ग्यारह। जरूरी नहीं है सिर्फ सात सात वाली संख्याएं, जैसे यहाँ देखिए तीस और सैंतीस, तीस के जो गुणनखंड है वह सैंतीस के गुणनखंडों से बिल्कुल अलग हैं। इनका जो सार्वगुणनखंड होगा वह भी वन होगा। पंद्रह और आठ, पंद्रह आता है एक, तीन, पाँच और पंद्रह के पहाड़े में, आठ आता है एक, दो, चार और आठ के पहाड़े में। तो दोनों का सार्वगुणनखंड कितना है? वन। इसीलिए पंद्रह और आठ कैसी संख्याएं हैं? सह अभाज्य संख्याएं हैं। बच्चों कैसी संख्याएं हैं? सह अभाज्य संख्याएं हैं। ठीक है, इसी प्रकार से 25 और 12 ये भी सहभाज्य संख्याएं। इनके अलावा आप और भी बड़ी संख्याएं ढूंढ सकते हैं जिनका सार्वगुणनखंड एक होगा। ऐसी सभी संख्याओं को आपस में सह अभाज्य संख्याओं का जोड़ा कहते हैं। आशा करता हूं यह सह अभाज्य संख्याएं क्या हैं ये आपको अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद।